B A B S C B com में पास होने के लिए कितने नंबर लाना अनिवार्य है, यानी कि पर सब्जेक्ट में कितने नंबर ज़रूरी हैं, आपको उतना लाना ही लाना पड़ेगा, वरना आप फेल कर दिए जाएंगे। तो कितने नंबर ज़रूरी होते हैं और आप कितने डिवीज़न यानी कि सब सब्जेक्टों का कुल करके कितना प्रतिशत ज़रूरी होता है, तब आप लोग पास माने जाएंगे। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाले हैं, तो ध्यान से सुन लीजिए। आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, जो भी हमारे B A B S C B com के, चाहे वो जो भी सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आप सभी की जो परीक्षाएं हुई हैं, ठीक है, तो आप अगर इससे कम नंबर पाएंगे तो फेल माने जाएंगे, अगर इससे आप ऊपर पाएंगे तो आप पास मानेंगे, ठीक है। चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, इस बार जब से ने पाया यानी कि नई शिक्षा नीति आई है, तब से मान लीजिए सेमेस्टर प्रणाली लागू हो गई, और जो पूर्णांक होता है वो आप सभी को मालूम कितने नंबर का होता है। इस बार कितने नंबर का पूर्णांक होता है जो पर पेपर आप देते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर में दिया, सेकेंड में दिया, फोर्थ में दिया, फिर किसी सेमेस्टर में हमने परीक्षा दी, तो कितने नंबर का पूर्णांक होता है? पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है। तो इससे साबित ये होता है कि आपके जो भी सब्जेक्ट हैं, आपका हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी या फिर पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, जो भी सब्जेक्ट हो, उस पर सब्जेक्ट में आपको कम से कम 25 नंबर लाना अनिवार्य है। कितने नंबर लाना अनिवार्य है? 25 नंबर। यदि आप 25 नंबर नहीं ला पाते हैं पर सब्जेक्ट में तो आप फेल माने जाएंगे। तो कम से कम 25 नंबर तो आपको लाना पड़ेगा। जैसे कि हिंदी का पेपर आपका है और हिंदी का आपका सब्जेक्ट है, तो हिंदी में आपको कम से कम 25 नंबर तो लाना पड़ेगा, ठीक है। अगर 25 से आपके, ठीक है, अगर 25 आ गए तो आपको पास कर दिया जाएगा। अगर वहीं पर एक भी नंबर मान लीजिए 24 हो गए तो आप तुरंत फेल हो जाएंगे। इस बात को नोट कर लीजिए। तो कम से कम पर सब्जेक्ट में आपको 25 नंबर से ऊपर, यानी 26, 27, 28 जितने भी आपके आ सके, लेकिन कम से कम 25 होना चाहिए, ठीक है। और 25 से एक भी कम हुआ तो आप तुरंत फेल कर दिए जाएंगे। इस बात को नोट कर लीजिए। ये आपका जो भी सब्जेक्ट है उसमें हर सब्जेक्ट में कम से कम 25 नंबर होने चाहिए, ठीक है, ओके। अब बात कर लेते हैं कि आपका हर सब्जेक्ट को मिलाकर कितना प्रतिशत बनेगा तब आप पास माने जाएंगे। जितने भी सब्जेक्ट आपके होते हैं उन सब्जेक्टों के जितने भी नंबर मिलते हैं उनको अगर एक कैलकुलेट किया जाए, एक में जोड़ा जाए, तो कितने प्रतिशत पे आप लोगों को पास किया जाता है, ठीक है। तो उसकी भी जानकारी दे रहा हूँ। पैंतीस प्रतिशत अगर आपका बन रहा है, ठीक है, तो आप बाकायदा पास किए जाते हैं। कितने प्रतिशत बन रहा है? जैसे कि बहुत लोग बोलते हैं कि हमारा बी ए में भैया सत्तर प्रतिशत बना, बहुत लोग बोलते हैं साठ परसेंट बना, ठीक है। इसी तरह अगर आपके पैंतीस प्रतिशत बन रहा है, यानी कि जितने भी सब्जेक्ट हैं उनका टोटल मिला के, ठीक है, पैंतीस प्रतिशत बन रहा है तो आप पास माने जाएंगे, या फिर छत्तीस बन रहा तब भी पास मानेंगे। यदि वहीं कहीं पर अगर चौंतीस बन रहा तो आप टोटली फेल माने जाएंगे, ठीक है। तो कुल मिला के आपको इतने प्रतिशत और इतने नंबर लाना हर सब्जेक्ट में अनिवार्य, इस बात को नोट कर लीजिए। I hope आपको समझ में आ गया भी होगा, ठीक है। इसके अलावा अभी भी कोई कन्फ्यूजन है, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, और मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद।